बच्पन में जब स्कूल बैग लेके साड़क पेग गई थी, घुटने में बहुत तेज़ चोट आई थी लेकिन डर इस बात का था कि अगले दें डिबेट कॉंपटिशन था अब्बू से मैंने बोला अगर नहीं मैं खड़ी हो पाई तो तो अब्बू ने बोला था, when the going gets tough, the tough get going उस वक्त उतनी अच्छे से मतलब नहीं पता था, लेकिन अब अच्छे से पता है हमारे अंदर दो चीज़ होती है, एक तो ताकत और एक हिम्मत आज हमारे अंदर हिम्मत कितनी है, साहस कितना है, करेज कितना है मैं आपको कुछ पॉइंट्स पताऊंगी, अगर वो आपके लिए सच है, तो आप खुद को एक पॉइंट्स दीजेगा लेकिन सच्चाई से और इमानदारी से, और इस वीडियो के एंड में पता चलेगा, कि आपके अंदर कितनी हिम्मत है दुनिया में दो टाइप के लोग होते हैं, एक वो जिने आराम की पसंद होती है मतलब जैसे लाइफ बन गई है, वो वैसे लाइफ जीना चाहते हैं उसमें बहुत जादा नायापन ना हो, उचा नीचा ना हो, जैसी चल रही है वैसे चलती रहे दूसरे वो जिने चैलेंजस बहुत अच्छे लगते, एक नयापन बहुत अच्छा लगता है अगर आपको चैलेंजस पसंद है, तो हिम्मत है बहुत, एक पॉइंट दे दीजे अपने आपको जिद में और ठान लेने में थोड़ा सा फार्क होता है जब हम किसी चीज को ठान लेते हैं, उसमें थोड़ी सी जिद होती है, लेकिन ज़रूरी नहीं कि जिद का मतलब ठान लेना होता है, वो एक नेगिटिव डिरेक्शन में भी जा सेकता है मगर अगर आपके अंदर कर्णिविक्शन है, वो ठान लेने वाली तापत है, तो कहीं न कहीं आपके अंदर हिम्मत है चीजों को ठान लेना, यह सोच लेना कि अगर यह करना है तो करना ही है अगर लाइफ में सही क्या है और गलत क्या है इसका फर्क पता है अगर जो अंदर जमीर की आवाज है वो सुनते हैं हम इंसानियत के नाते क्या सही है और क्या गलत है यह जानने के बाद हम जिन्दगी में यह तै करते हैं कि इससे नहीं भटकना चाहे वो friends ही क्यों ना हो, family members ही क्यों ना हो अगर सही के लिए लड़ाई लड़नी पड़ी तो लड़ेंगे अगर यह जजबा आपके अंदर है तो आप please अपने आपको अभी एक point दीजे अगर आपको इसे कोई फर्क नहीं पड़ता कि अगर मैं यह करूं तो दुनिया क्या कहेगी, समाज क्या कहेगा आपको लगता है यह सही है तो सही है और मैं करूंगा अगर आपको फर्क नहीं पड़ता कि लोग क्या कहेंगे तो हिम्मत तो है boss, एक point तो बनता है सारी प्रॉब्लम ही है कि लोग सुनना नहीं चाहते हैं If you have an open mind अगर आपका जहन खुला हुआ है आप डिबेट्स में, डिसकॉशन में, क्रिडिसिजम में बिलीव करते हैं तो आपने हिम्मत है यार, करेज है अपने आपको एक पॉइंट दीजे कोई हमीं क्रिडिसाइज करे हमारे अक्शन को क्रिडिसाइज करे अच्छा तो नहीं लगता सवभाविक है, नाच्रल है मगर, we must know how to take it in our stride अगर क्रिडिसिजम से आप नहीं डरते हैं उसे अपने जिंदगी में आगे लेके बढ़ना सीखा है तो हिम्मत है आपने जो इंसान दिल का बहुत अच्छा होता है ना, compassionate होता है पर लग जो अपनी जरूरत से पहले दूसरे के बारे में सोचता है उसमें भी बहुत हिम्मत होती है इंसानी फित्रत होती है किसी को जज करना किसी के बारे में राय बना देना लेकिन अगर आप आप अब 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 जेक्टिव है निश्पक्ष है, जस्ट है तो आपमें हिम्मत है धर्रे वाली जिन्दगी नहीं जीनी है दुनिया जिस तरफ जा रही है वहां नहीं जाना है अपनी एक अलग मंजिल है वो रास्ता दुनिया से अलग है उससे नहीं घबराना अगर ये सब आपके अंदर है बहुत हिम्मत है आपने जिम्मेदार इंसान भी एक बहुत हिम्मत है इंसान होता है अपनी आक्शिन्स, अपनी डिसिजिन्स के लिए रिस्पॉंसिबल होना हो सकता है मैं अपनी जिन्दगी में कुछ करना चाहूं लेकिन मेरे उस फैसले का असर किसी और की जिन्दगी पे बुरा हो सिर्फ वो सोचके मैं अपना फैसला बदल दू तो ये कायरता की निशाने नहीं है ये हिम्मत ये करज की निशाने है तेकिंग रिस्पॉंसिबलिटी ओव दी आक्शिंग तेक्स लॉड़ अप करज दुनिया में कुछ लोग होते हैं जो बहुत लंबी-लंबी फेकते हैं कुछ तो इतनी उची पतंग उडा लेते हैं तो बादल से भीख के वापस आती है लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जो कहते हैं वो करते हैं अगर आप जो कहते हैं वो करके दिखाते हैं तो हिम्मत तो है आपने एक तो वो लोग होते हैं जो खुद को कुछ समझते हैं और दूसरे वो होते हैं, जो अपने आपको बहुत अच्छे से समझते हैं, उनके अंदर अच्छा क्या है, बुरा क्या है, उससे उन्हें self-confidence मिलता है, वालब किसी भी situation में, उन्हें exactly पता होता है, कि इसको कर गुजरने के लिए उन्हें क्या चाहिए होगा, वो उनके अंद होता है, self-confidence, उसको पता होता है, कि वो क्या है, अगर आपको पता है exactly कि आप क्या है, तो खुद को एक पॉइंट दीजिए, तो आपने अपने आपको पॉइंट्स दीए, सच्छाई से, इमानदारी से, honestly, no cheating, तो बस, आपके results. झाल